HEER RAANJHA Hindi movie समीक्षा। HEER RAANJHA 1970 की भारतीय हिंदी भाषा की रोमांटिक संगीतमय film है, जो Chetan Anand द्वारा निर्देशित और उनके बेटे Ketan Anand द्वारा निर्मित है। film में Raaj Kumar, Priya Rajvansh, Pran, Prithviraj Kapoor, Ajith और Achla Sachdev हैं। film का संगीत Madan Mohan का है। यह film पंजाबी कवि Waris Shah द्वारा 1766 में लिखी गई महाकाव्य कविता हीर HEER RAANJHA की कथा पर आधारित है। यह film इस मायने में अनूठी है कि पूरी film और इसके संवाद पद्य में हैं, जिसमें Kaifi Azmi लिखते हैं। पद्य संवाद। film के गीत और संगीत उल्लेखनीय हैं, साथ ही जाल मिस्त्री की फोटोग्राफी भी उल्लेखनीय है, जिन्होंने Chetan Anand की अधिकांश फिल्मों की शूटिंग की और film के लिए film फेयर पुरस्कार जीता। film में महान अभिनेता Raaj Kumar के कुछ बेहतरीन संवाद भी दिखाए गए हैं। यह बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। रांझा, जिसका किरदार Raaj Kumar ने निभाया है, एक सुंदर, लापरवाह युवक तख्त हजारा गांव का स्थानीय रोमियो है। वह अपने सात धनी बड़े भाइयों और उनके परिवारों के साथ एक बड़े घर में रहता है। वह झांग गांव की यात्रा करने की योजना बना रहा है, जहां उसके करीबी दोस्त की शादी हो रही है। उसका परिवार उसे रोकता है क्योंकि तख्त हजारा और झांग के लोग सदियों से कट्टर दुश्मन रहे हैं। वह उनकी चेतावनी को नजरअंदाज करता है और शादी के लिए निकल जाता है। विवाह नृत्य के दौरान उसकी मुलाकात एक आकर्षक युवा लड़की हीर से होती है, जिसका किरदार Priya Rajvansh ने निभाया है, जो झांग के एक जमींदार की बेटी है। वह उसकी सुंदरता और सुंदरता पर मोहित हो जाता है। बाद में अपने दोस्तों के साथ लुकाछिपी खेलते समय हीर गलती से रांझा को पकड़ लेती है। वह उसे जानने की इच्छा व्यक्त करता है। जब उसने सुना कि वह दुश्मन के गांव से है, तो उसे अपनी जान का डर हुआ और उसने उसे चले जाने के लिए कहा। रांझा ने जाने से इनकार कर दिया। वह तब तक रहने का वादा करता है जब तक चिनाब नदी बहती रहेगी। हीर बहुत खुश होती है और अपने माता-पिता को उसे अपने चरवाहे के रूप में नियुक्त करने के लिए मनाती है। वे उसके प्रति उसकी सच्ची भावनाओं को जाने बिना सहमत हो जाते हैं। वह नियमित रूप से रांझा के लिए खाना लाती है और उनके बीच गहरी दोस्ती हो जाती है। वह अपने प्यार का इजहार करता है और पूछता है कि क्या वह भी ऐसा ही महसूस करती है।
जवाब देने से बहुत हैरान होकर वह अपने घर भाग जाती है। अगले दिन वह गांव के मेले में उससे मिलने का इंतजार करती है। उसे निराशा हुई कि वह नहीं आया। वह उसके घर जाती है और पूछती है कि वह उससे मिलने क्यों नहीं आया। शांत रांझा जवाब देता है कि वह अभी भी अपने प्रस्ताव पर उसके जवाब का इंतजार कर रहा है। एक गाने के जरिए हीर बताती है कि वह उससे प्यार करती है। रांझा खुशियों से भर गया है। हीर की मां और दोस्त उसे खोजते हुए आते हैं। उनसे छिपने की कोशिश में वह पास की नदी में गिर जाती है और लगभग डूबने लगती है। रांझा अपनी जान जोखिम में डालकर उसे बचाता है। हीर के पिता बड़े चौधरी उसे इनाम के रूप में एक मोटी रकम उपहार में देते हैं। इस पैसे से वह उसे लुभाने के लिए नए कपड़े, आभूषण और उपहार खरीदता है। प्रेमी अपने दोस्तों की मदद से गुप्त रूप से मिलते रहते हैं। हीर के चाचा छोटे चौधरी शहर का दौरा करते हैं। अपनी शारीरिक सीमाओं के कारण वह दुल्हन ढूंढने में असमर्थ था। जब वह लोगों को प्यार ढूंढते या शादी करते हुए देखता है तो उसे गुस्सा आ जाता है। वह बगीचे में हीर और रांझा को गले मिलते हुए देखता है। वह ईर्ष्या से भर जाता है। इससे पहले कि हीर अपने माता पिता को रांझा के बारे में बताए, छोटे चौधरी ने उसके परिवार को उनके संबंध के बारे में बताया। हीर की मां के साथ मिलकर वह रांझा को बांध लेता है और उससे छुटकारा पाने की साजिश रचता है। वे हीर की शादी सईदा नाम के एक अमीर आदमी से कराने की योजना बनाते हैं। अपने इकलौते बच्चे को टूटा हुआ और व्याकुल देखकर बड़े चौधरी रांझा को मुक्त कर देते हैं। उनके गांव के बीच प्रतिद्वंद्विता के बावजूद वह रांझा से अपने परिवार को लाने और शांति बनाने के लिए कहता है। बहुत खुश होकर वह घर लौटता है और अपने भाइयों से हीर के परिवार से बात करने के लिए कहता है। वे झांग के लोगों के साथ शांति स्थापित करने की संभावना से आश्चर्यचकित और खुश हैं। लेकिन छोटे चौधरी गुंडों को काम पर रखता है जो रांझा के परिवार का अपमान करते हैं और उन्हें गांव में घुसने से रोकते हैं। रांझा के भाइयों को लगता है कि यह उन्हें अपमानित करने की साजिश थी। उन्होंने उसे एक कमरे में बंद कर दिया और उससे बात करने से मना कर दिया। झांग के बुजुर्ग लोग बड़े चौधरी से हीर से शादी करने के लिए कहते हैं क्योंकि वह अन्य युवा लड़कियों के लिए एक बुरा उदाहरण स्थापित कर रही है।
दबाव में आकर वह हीर के बार बार मना करने के बावजूद सईदा से उसकी शादी करने के लिए सहमत हो जाता है। शादी कराने वाला काजी छोटे चौधरी से रिश्वत लेता है और झूठ बोलता है कि हीर ने शादी का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया है। हीर को जबरन सईदा के घर ले जाया जाता है। रांझा अपने घर से भाग जाता है और हीर के पिता पर अपना वादा तोड़ने का गुस्सा निकालता है। उसके पिता बदले में उसे गद्दार कहते हैं। जैसे ही वे बात करते हैं, दोनों व्यक्तियों को एहसास होता है कि साजिश के पीछे कौन था, छोटे चौधरी। सईदा के घर में हीर उसे समझाती है कि उनकी शादी अवैध है क्योंकि वह इसके लिए कभी सहमत नहीं हुई थी। सईदा ने उस पर विश्वास करने से इनकार कर दिया और उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की। वह उसका विरोध करती है और केवल रांझा के प्रति अपने प्यार का इजहार करती है। सईदा की छोटी बहन ठीक समय पर आ जाती है और उसकी मदद करती है। हीर सईदा के घर में नौकर बनकर रहती है। कुछ सप्ताह बाद रांझा एक पथिक बन जाता है और सईदा के गांव की यात्रा करता है। उसे नहीं पता कि हीर वहां है। जब वह सईदा के घर आता है तो हीर को देखता है और खुशी से झूम उठता है। हालांकि वह पहले उसे नहीं पहचानती थी, लेकिन उसे एहसास होता है कि यह वही है जो भेष बदले हुए हैं। उस रात वह भाग जाती है और रांझा के साथ फिर से मिलती है। सईदा के आदमी उन्हें पकड़ लेते हैं और बेरहमी से खींचकर अपने घर ले जाते हैं। लेकिन रास्ते से गुजर रहे राजा के सैनिकों ने उन्हें बचा लिया। मामले को सुलझाने के लिए सैनिक उन्हें राजा के पास ले जाते हैं। हीर और सईदा का मुकदमा सुनकर राजा असमंजस में पड़ जाता है। छोटे चौधरी और काजी हीर को मौत के योग्य एक दुर्भावनापूर्ण झूठे व्यक्ति के रूप में चित्रित करते हैं। हालांकि रांझा का एक दोस्त जो मूक दर्जी है, अदालत में खड़ा होता है और गवाही देता है कि उसने काजी को छोटे चौधरी से रिश्वत लेते देखा था। Prithviraj Kapoor द्वारा अभिनीत राजा हीर और रांझा के पक्ष में शासन करता है। हीर और रांझा के परिवार एक साथ आते हैं और शादी को भव्य तरीके से आयोजित करते हैं। रांझा बड़ी धूमधाम से हीर को पालकी में बैठाकर अपने घर ले जाता है।
जब वे उसके घर पहुंचते हैं तो Heer मृत पाई जाती है। पता चला कि छोटे चौधरी ने उसे जहरीला पदार्थ मिलाकर खिलाया था। अपने प्रिय को मृत देखकर दुखी रांझा की भी मृत्यु हो जाती है। उनके परिवार तबाह हो गए हैं और दो प्रेमियों के खोने का शोक मना रहे हैं।